नमस्कार फ्रेंड्स तो चलिए पपाया तोड़ लेते हैं, कच्चा वाला भेजेंगे कल बच्चों के tiffin में, इसी का बना के कुछ। तो ये जो पपाया ट्री है ना, इसके पत्ते आपको पता है ना, प्लेटलेट्स बढ़ाने में बहुत काम आते हैं जब डेंगू हो जाता है तो। और उसके अलावा ये पत्ते का जूस आप हफ्ते में एक बार तो कंज्यूम ऐसे ही कर लीजिए, बॉडी के लिए बहुत अच्छा रहेगा। और कच्चा पपीता तो बहुत फ़ायदा करता है, और पका हुआ पपीता जो हम फ्रूट की तरह खाते हैं वो तो बहुत अच्छा रहता है, चाहे डायबिटीज़ हो कोई भी, लाइक हर पेशेंट के लिए बहुत अच्छा रहता है। तो पपीते, कच्चे पपीते को अपनी लाइफस्टाइल में ज़रूर इंक्लूड करिए, ये आपकी बॉडी के लिए कितना बेनिफिशियल है एक बार इसको आप गूगल पे चेक करिएगा। तो चलिए बनाते हैं इस पपाया का आज हम स्टफ़ पराठा, इतना अच्छा बनेगा, ट्रस्ट मी। तो बज रहे सुबह के सवा छः, मैं उठ गई tiffin बनाने के लिए। पपाया मैंने ले लिया है, वॉश कर लिया है और इसके अब मैं छिलके उतार के और इसे ग्रेट कर लूँगी। तो ये पपाया ग्रेट करना है ना बहुत टाइम टेकिंग था, तो सुबह सुबह इतना टाइम लगता है ना। तो आप मुझे सजेस्ट कर सकते हैं कौन सा फूड प्रोसेसर बहुत बेस्ट है। मेरा फूड प्रोसेसर लेना पेंडिंग है, काम उससे बहुत ईजी हो जाता है, बट अभी भी मैं एनालाइज नहीं कर पा रही हूँ। तो चलिए लेट्स सी, अब पपाया का मैं बनाती हूँ फटाफट से मसाला। ऐड करिए घी और सौंफ और उसमें ऐड करिए थोड़ा सत्तू का आटा। हाँ, मैं यहाँ बेसन यूज़ नहीं कर रही हूँ, मैं बेसन को रिप्लेस करके सत्तू यूज़ करती हूँ, दैट इज़ प्योर प्रोटीन. अपनी लाइफस्टाइल में इंक्लूड करिए सत्तू को ज़रूर से। अब लगाते हैं हम आटा। आटे में ऐड कर रही हूँ नमक और अजवाइन। देखिए ऐसे स्टोर करके रखेंगे ना, अपने हिसाब से टैंडम ड्रॉर्स ऐसे बनवाइए कि मुझे अजवाइन के लिए डब्बा बाहर निकालने की भी ज़रूरत नहीं पड़ी और काम मेरा होता है फास्ट। यहाँ मसाला बन गया है और मसाले में मैंने ऐड कर दिए वही सारे जो हमारे मसाले होते हैं ना, आमचूर, काला नमक, नमक, थोड़ा गरम मसाला, हल्दी, धनिया सब ऐड करके, हरी मिर्ची और बारीक कटा हुआ धनिया ऐड करके बढ़िया सा मसाला बना लीजिए। बहुत ज़्यादा उसे गलाना नहीं है। अब ये पपाया, अब पपाया के मसाले की स्टफिंग को मैंने इसमें स्टफ़ कर लिया है और बना लीजिए इसका पराठा। पराठे को मैं घी से ही बनाती हूँ, अच्छा टेस्ट आता है। ऑयल मत यूज़ करिए पराठा बनाते समय। तो ये हो गया मेरा रेडी बच्चों के tiffin के लिए पराठा। तो आप कच्चा पपाया कैसे यूज़ करते हैं मुझे ज़रूर बताइए, इसको आप किस तरीके से इसकी और क्या बनाते हैं। तो ये बन गए मेरे पराठे tiffin के लिए। अब मैं यहाँ tiffin में रखूँगी कर्ड और इसके साथ रखूँगी सॉस। तो सॉस मैं बहुत कम ही यूज़ करना प्रेफर करती हूँ, बट ट्राई करिए कि अच्छी, अच्छा वाला सॉस यूज़ करें अगर आप कर रहे हैं तो, लाइक प्रिजर्वेटिव्स वगैरह नहीं हो जिसमें, आई मीन टू से। और ये पैक हो गया मेरा आज का लंच। और इसको मैं ऐसे ट्रायंगल शेप में कट करके tiffin में रखती हूँ ना, तो इससे क्या होता है, रखना भी इजी हो जाता है। और अगर आपको मेरे आइडियाज़ अच्छे लगते हैं तो मेरे चैनल को फॉलो करिए और सब्सक्राइब करिए। और हाँ, मैं बहुत जल्दी मेरे किचन टूर का वीडियो आपसे शेयर करूँगी आपकी रिक्वेस्ट पे। Thank you.